आप लोग आप लोग ठीक होंगे मैं बिल्कुल ठीक हूँ और आज में देखिये जिसके में रेडियो रखी हूँ तो आज मैं फ्रेंड्स जा रही हो नुआ पड़ा क्योंकि मैं थोड़ा काम है मैं मतलब जो भी काम है आपको बाद में बताऊंगी तो आप लोग वीडियो पर बने रहे हैं बिना स्किप के वीडियो देखिए बहुत ही मज़ा आने वाला है फ्रेंड्स यह वीडियो बहुत ही मज़ा आएगा आपको तो हम लोग अभी नौ बद चुका हैं हम अभी निकल कम आप लोग को करती हूं और इतना प्यार और सपोर्ट देखाने के लिए थाइंक यू और जो लोग न्यूद देख रहे हैं मेरे वीडियो को प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए लाइक कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी वीड जाड गाड़ी में फिर चल दिया है भी नुआ पड़ा हम मैं और मेरी हजबेंट मेरी बेटी और हमारे ड्राइवर दा इतने जन हम जग गाए तो मेरी बेटी ना बहुत खुश हो रही थी फ्रेंड्स क्या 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 बगवग बगवग का रही थी बोलिए मान इतना वो अपना एक ठो बैग में अपना समान लेके चल रखी थी वह बहुत कुश होरी थी तो अभी हम अभी पलंपूर में हैं अभी यह सब पलंपूर का ही रोड है तो आज ना फ्रेंड्स मेरी बेटी ना बहुत जड़ी उठ गई कभी उठती नहीं जैसे मैं आपको बताती ह बहुत बढ़िया बन रहा है बड़ा करके बन रहा है मस्त सुन्दर बन रहा है तो अभी नया बन रहा है वो तो मेरी बेटी ना बहुत जल्दी उठ गई फ्रेंड्स आज और ना मतलब कभी उठती नहीं है हम सोच रहे थे दोनों कि उससे छोड़ के चले जाएंगे उसको कहीं बीग जाएगी ना बच्ची बोलके फिर हम भी गाड़ी करके गाड़ी में लेके गए उसे तो तो यह देखिए बहुत अच्छा मौसम किया था फ्रेंड्स आपको क्या बता ऐसे मौसम में ना कहीं जाओना बड़ा मज़ा आता है मैं तो ऐसे एंजॉय करी थी इस मौ अब वह सरदर्द होता है मैं जरना बिल्कुल अच्छा ने लगता है लिखे मेरी वेटी कैकत बॉल रही है और वह अनौसम मतलब घुमते रहती है गाड़ी में अदर श्यां बीनी लियूह और मॉट अल Trung रूया नहीं मुझंग़ मिद्धन से बहुत मतलब अच्छा ने ल आपको क्या बताएं आपको सब कुछ जखाऊंगे मैं इस वीडियो पर आप लोग ऑन दी वीडियो पर बने रहिए और देखे कितनी सुंदर सुंदर निजारे में ने देखा तो हमने दो तेन बार जा चुकी हूं क्लास भी कर चुकी हूं तो आज मैंना क्लास करने नहीं जा पूटू नशिंगनात का रोड कुछ इस तरह है फ्रेंड्स देखें दुनों तरह अपना ऐसे पैड हैं बहुत और बिल्कुल ग्रीन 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 खली जंगल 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 ही दिखेंगे आपको नहीं तो बहुत सुंदर रोड है बहुत ही मस्त लगता है जाने में और देखें फ्रेंड्स में बैठी थी राम से और किकी खुला करके हवा मस्त खारी थी मस्त थंडी थंडी हवा जा रहे थे तो यह देखेंड्स हमना भी पाइक माल तक हो गए हैं तो अभी नहीं मैं आपको दिखाऊंगी नर्सिंगनात का जो पहाड है उसका नाम बहुत है ग लेने गए थे तो पहाड़ना जो लेकर जा रहे थे आधा जो टूटके गिर गया था तो वह परवत है यह बोलते हैं तो यही वह गंदमर्दन परवत है इसका नाम यह बहुत पवित्र परवत है फ्रेंड्स इसमेना बहुत सारी मतलब ओश्य दिये चीजे मिलती हैं बहु दुंदला दुंदला दिख रहा थे मैं फिर विजूम करके आपको दिखा रही हूं वो जो पहाड़ है ना फ्रेंड्स वो है जो गंदमर्दन परवत एक्चुली ना फ्रेंड्स हम लोग नर्सिंगना जाने वाले थे लेकिन अभी लोगडाउन के लिए नर्सिंगना कियूं और छोटी जब थी तब भी मैं एक बार आई थी ममा पापा के साथ तो बहुत अच्छा लगता है और बहुत मतलब ग्रीन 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 चारो तरफ फ्रेंड्स अभी धूप की टाइम भी आब आवना तो इतना ही ग्रीन ग्रीन आपको दिखेगा पैड़ बहुत अच्छा लगता है इस एरोड और बोलते हैं महावादी भी बहुत अटाक्स होते हैं इदर तो जंगल है ना फ्रेंड्स इसलिए तो वह पाहार ना थोड़ा थोड़ा दिख रहा है गंदमारदन परवत तो वह इसलिए मैं आपको पहार दिखाई कभी फ्रेंड्स में शोर है और बच्ची माहती नव उत्रे और मैं बैठी थी काडी में अपलगों को वीडियो कैसा लग रहा है मुझे बताना कॉमें और वीडियो पर बने रही है यह वीडियो बहुत इंट्रस्टिंग होने वाला है अप लोग को बहुत कुछ दिखाने वाली हूं बहुत जगे अ तो वीडियो पे बने रही है और मुझे ऐसे प्यार और सपोर्ट कीजिए थांक यू तो फ्रेंड्स यह ना हम जगह टिफिन कानी के लिए रुके थे ना वहां एक आम का पेड़ था फ्रेंड्स जो आम का पेड़ में आपको में दिखाऊंगे इतिने आम थे कि क्या बता हू आपको एक मैठी बीटी ना बैठकी गाड़े में चेप्स खा ए थी और मैं बाहर ख़ड़ी थी मैं आपको दिखा दिती हूं कि कि तिने सारे ना आम थे वाहां पर पैड़ में और पास पुरा थे और लोग भी थे वाहां पर किसी का पेड़ होगा सैड्स दिखिए कितिने सारे ने जोल रहे हैं पर पाके हूए या दी तरह वीट नहीं नहीं ले रहोगा या पिर खटाया या पिर किसी का पैड़ होगा ऐसे मतलब पूरा भी प्ता से जाधा आम देख रहे थे तो इस तरह गा व्यू था वहां का तो यह लुक टिफिन गारे थे तो मेरी बेटी और म में यहां गाड़े में बैटे थे और मेरे वादि ला दियों किटना थोड़ा सा तो हुझा ढम गाड़े में बैटके ही खाऊंगा यह दुकान का दो की अगरा घ्रैे नहीं तो इस तौट एए टेस्ट सफर टेश्टी हैं कि में देगे देखे मैं खा रही हूँ बहुत तीश लग रहा था सची में तो चलिए फ्रेंड्स आगे वड़ते हैं तो यह हम टिफिन खाने के बाद ना फिर आगे वड़े और फिर देखी कितना सुंदर सुंदर निजारा है तो मैं उस टाइम ना फ्रेंड्स बारी सो गई फिर और बार तो मस लगता है देखिए मैं मजे लेरी थी बाइरिस का बहुत अच्छा लग रहा था था थोड़ा थोड़ा बारी वीच में तो ग्लास दे दीती थी तो इसे तरह समय जा ले थी मजे कर रहे थे देखिए तो देखिए फ्रेंड्स अभी हम नुवा बढ़ा ना इंट्री क अब पहुंच गये हैं अभी वह फाटक कर रहे हैं पर हम पहुंच जाएंगे नौपड़ा तो नौपड़ा ना मतलब जाने में हमारी हांसे नौपड़ा ना मतलब रास्ता बहुत बढ़िया है ज्यादा मतलब धिक्कत नहीं होती है तो यह हम कर लिये हैं और फाटक रेलवे फाटक तो अभी नौपड़ा को एंटर कर गए हैं तो नौपड़ा यह है फ्रेंड्स देखिए अभी मैं आपको यहां का कुछ वियोज दिखाती हूं झाले सबस्ता पूर रास्ता बहुत बहुत झाल तो फ्रेंड्स संहों लोग पहुँच गय है हमारे सेंटर को मतलब मैं जा मतलब मैं जाया करती हो ग्लाश्स। वह पहुँच गया है जहा ट्रेनिंग Україों मैं तो फाइनली पहुंच गए अभी हम मैं अंदर जाओंगी और मेरी बीटी को लेके गई अंदर आधे दर दूर तक गई फिर ना क्या भात है फ्रेंड्स की लाइट नहीं था तो मैंना फिर बाहर हम चले आए अंदर नहीं रहना था मतलब क्या करेंगे अंदर रहके पेसेंट बहुत से बहुत सारे पैसंट थे तो ना हम फिर बाहर चले आए बच्ची को लेके और बाहर गाडी में बैटे थे और बहुत चंदर मौसम क्या रखा था मतलब दूप बिलकुल नहीं हो जा था तो दूप नहीं हो रहा था तो फ्रेंड्स बहुत बढ़ी हा लग रहा था संडर तो यह बाहर का कुछ भीउ था मैरी जो मतलब ट्रेंणंग सैंटर बाहर का कुछ भीउ ऐसा था तो देखिए में बैटी के साथ बैठे थे गाड्य में खिडकी को खुला रग अ कई बैठे थे और कुछ योब आते बाते त flavor है कर रहे थे तो देखिए आगे क्या कर तो फाइनली पर लाइट ना फ्रेंड्स आ गया मतलब लाइट आ गया फिर हमारा एक लिए में क्लास भी करने वाली थी लेकिन क्लास में नहीं कि उस दिन तो देखिए मैं अपनी जो प्रक्टिकल करते हैं वहां सब का कुछ चीजेश आपको दिखाती हूं तो यहां ना फ्रेंड्स हम प्रक्टिकल करते हैं तो यह हमारा सर जो बैठे थे वह मारा सर थे तो वह कुछ कर रहे थे और मजह बुलाए तो मैं अंदर गई थी तो उनसे लिए मेरे जो उल्हां ना फॉल्हरा चीजेश 右 चाहरे मैं यहां तो पहले यहां का उनसे तो कुछ इस तरह और यह और एक रूम है, यहां भी हम करते हैं, यहां देखाल देती हो वो भी, तो यह देखे, यह भी अंदर एक रोम है, यहां भी सब हम प्रक्टिकल सुख करते हैं, तो बहुत अच्छी तरह सखाते हैं सर मैं तो अभी बस मतलब कितने एक ही क्लास की यह बढ़ी हाँ सिखाते हैं मतलब बच्यों की तरह अतना ट्रीट करते हैं पुरा और यह हमारे नहीं है प्रक्टिकल रहे थे फ्रॉइज काते नहीं। तो बहुत सारी स्टुड़न्स आते हैं और कुछ इस तरह देखिए यहां रूम है जो हम नहीं जाते हैं अंदर और यह हमारा मतलब संटर का काॉंटर है और यह कांटर में पहले एंटर करने से पहले एक मंदिर है और है गरेज भगवान जी का मंदर है तो बहुत नीड औन क्लीन भी रहता है हमारा संटर बहुत लीन फ्रेंड मतलब साब सत्री पूरा और यह कुछ पैसेंट्स वहां बैठे ठे तो कुछ इस तरह ऐसा है अब दिखाने वाले थी आपको जो बोल लेती है बहुत कुछ आप दिखाऊंगे आज तो यह हमारा सेंटर होती है और यह एक रूम है जो वहां भी हम नहीं गई भी तक तो यहां एक रूम है जो हम यहां भी प्रक्टिकल कर चुके हैं कि अन्दर तक मैं नहीं जाओंगी कि मुझे फ्रेंट्स डल लगता है कोई नहीं था वहां फेर तो मैंने गई अंदर भी है तो यह और एक अंदर भी है कभी अंदर से मैं अक पतार ओंगी आहां लेट्रिंग और बातरूम भी है फ्रेंट्स और और यह ना सर पसंट देख रहे थे कुछ पसंट आये तह उनको देख रहे थे और स्ताइम में हवाग खड़ी थी तो देखिए कितने डिस्टांस में हैं वो पेसंट क्योंकि ना कोरोना के लिए इतना डिस्टांस देखना थीक हैं dependent को तो वो लोग इतना दूर खड़े थे दो तो आहां जाए एक हूब सब्सक्राणूशेदा जाएगे आप फिल разм ê सो ये वो हैं भाद जाएंगे तो मतलांे आख मेरा से जाएंगे जहाएं और मैं भी अभी जाओंगी मेरी बेटी अंदर ही थी तो चलिए फ्रेंट्स हम फिर रिटन जलते हैं निरसिंगनाथ तो जाना नहीं है क्योंकि बंद है ने तो मैं आपको वह भी दिखा देती उसका एक अलग सा एक वीडियो बना देती नहीं तो नेक्स्ट स्योर आँगे फ मतलब रस्ते पर लंच कर लेंगे क्योंकि बहुत लेत हो गया था और मेरी बहाए बीटी को ना घर की आसा पाला प्रेंट्स लेकर जाओ ना काम भांफित ना तो इसा हो जाता है तो में फिर हम चले से रिटन चले तो रस्ते में कहीं भी हम खा लेंगे कुछ भी तो चलिए चलते हैं तो फ्रेंट्स हमना मीठा पाली पहुच गए रस्ते में मीठा पाली पढ़ता है और वहाना एक धाबा है और दादा बोले मारे ड्राइवर दादा की वहाँ का खाना बहुत टेस्ट लगता है बहुत ही टेस्ट डिलिशेश बनाता है तो चलो हम खाते हैं बोले पहले थोड़ा हाथ सनिटाइज कर लिए क्योंकि भी बहुत जरूरी हो गये सनिटाइज सनिटाइज करना थो थोड़ा पहले सब हम लोग हाथ को सनिटाइज कर लिए मेरी बेटी भी सनिटाइज कर लिए हाथ को और हाथ दिखा रिए तो हम वहाँ एक छोटा सा रूम था तो वहां एक्टुली बैड़ गए और बहुत मतलब क्यूट था मतलब धावा बहुत सुन्दर था मिको तो बहुत अच्छा लगा तो कुछ इस तरह देखें में दिखा देती हूं वह रूम छोटा सा रूम था कूलर भी लगा दिये थे और एकदम से धावा वाला फील आ रह वह खाना हमें दिया है तो घंज हम न भी खारे खाना तो मेरे खाना खाने का योस्ति किया है अब मैं खाई यह मचली कि मतली ऐगा आइकम है तो प्यार देगे ना जाएक्टाम बहूत तेस्स लगता है तो ड़ूटा अट्टा कार्याव्यक्ति अब फिरोटी बीडियाये मेरे को सबिसे अब है कि अचरापए में से यहें पर फिड में सब्सक्र likely to come कि subscribe तो यह हमारे खाना फिनिश हो गया और मैंने बेटी को भी खिला दी और इसको पोच पास दी और मैं खुद भी हाथ मों पोच ली और बहार बैसीन था तो वहां हम हाथ होएंगे कि ओधावे खाना फ्रेंच धावे कहा थे क्ता मैं आपको ड्वा दिखाऊंगी प्हाला दूंगी और नाम ब्हू बता दूंगी अगर कर दो इधर से जा रहे हो ना है पदमपूर से तो पहले में खाना बहुत स्थि था उसका खाना director प्रेंड्स सब जितना भी मतलब पूरा अच्छा मटन था मेरी हजबन खाया और दादा खाया तो वो लोग बता रहे थे कि बहुत अच्छा मटन दिया है तो फिर यह ड्रिंक्स जो भी मेरी बेटी तियोंगी बोली तो इसके लिए एक ड्रिंक्स लेली हमने और मारा गाड़ जो रस्ते के उस पार था बहुत चोड़ा रस्ता है और यह दिखिए ढावे का नाम है किंक्स फामली ढावा तो यह है मीठा पाली में अगर आप किससे भी तब कभी भी वहां से जा रहे हो ना तो यहां का अगर लंच टाइम हो तो यहां का लंच या डिनर यहां का खाना खाएंगल बहुत टेस्टी खाना था तो फिर हमें फ्रेंट्स हमने वह पतरपुडा अडर किया था तो मा के लिए तो वह हम फिर पाकिंग कर वाकर ना उसके लिए 95 रूमीले फिर पकड़ के फिर हम फिर पदमपूर के लिए निकल गए तो फिर हम पदमपूर जाने की रस्ते में और एक क्या था उसको नाम का वो जगह का नाम मुझे नहीं पता है वहां से हम रजबरा लेके जाएंगे फ्रेंड्स क्योंकि वहां आते टाइम ना वहां से बहुत सारे लोग ले रहे हैं बोलके तो यह फ्रेंड्स कुछ इस तरह सा मतलब व्यूज देखिए हमें रिटर्ण करते टाइम भी कुछ वीडियो सूट की थी और एक रस्ते में एक मंदिर पड़ता है फ्रेंड्स मैं आपको वह मंदिर दिखाऊंगे अभी देखिए वह मंदिर यह है वह तरानी का मंदिर है और बहुत ही प्रतक्षय मंदिर माना जाता है तो आते जाते टाइम लोगों हाँ पर नारियल देते हैं तो मंदिर फिर क्रॉस कर गए फ्रेंड्स हम तो उसके बाद ना जो दुकान मैं आपको बोली थी रजबरा लेनी के लिए वह दुकान से हम रजब उनको प्रेस कर दीजेगा ताकि मेरी वडियोस को नोटिविकेशन आप दक पहुत जाएगी ताटा बाइ थाइंक यू एन जोहार फ्रेंड्स टेक केर फ्रेंड्स ध्यान रखी अपना